अक्सर लोग मुझसे ये सवाल करते हैं कि मैं ये क्यों कहता हूँ कि हम लोगों को ज़्यादा लोगों से रिलेशन नहीं बनाने चाहिए और सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक्टिव नहीं रहना चाहिए। इसके पीछे कुछ कारण है, क्योंकि इसका सीधा असर आपकी ऊर्जा पे, आपकी वाइब्रेशन पे पड़ता है। आपको इस बात को समझना होगा कि जितनी ज़्यादा लोगों के साथ आपके रिश्ते बनेंगे, जितनी ज़्यादा लोग आपकी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करेंगे, उतनी ज़्यादा एनर्जी आपकी उनके ऊपर खर्च होगी और आप जो अचीव करना चाहते हैं उसके ऊपर सही मात्रा में एनर्जी नहीं लगा पाएंगे। मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ। अपने मोबाइल फ़ोन का एग्जाम्पल लीजिए। आपका मोबाइल 100% तक चार्ज होता है। आप अपने मोबाइल में कोई ऐप चलाते हैं, वो ऐप आपके मोबाइल की कुछ परसेंट बैटरी यूज़ करती है, लेकिन साथ ही कुछ बैकग्राउंड ऐप्स भी चल रही है जो आपके मोबाइल की और बैटरी यूज़ कर रही है। उसी तरह से आपकी भी 100% ऊर्जा होती है, लेकिन आप सब चीज़ों पे उनको खर्च कर रहे हैं और आपको पता भी नहीं। एक काम जो आप करना चाहते हैं उस पे आपका फोकस है, वहाँ पे वो एनर्जी जा रही है, लेकिन सबकॉन्शियस माइंड में बैकग्राउंड वहाँ पे कुछ ऐसा चल रहा है जो आपको भी नहीं पता। आज मेरी इससे लड़ाई हो गई, आज इसने मुझे ये कह दिया, और भी बहुत कुछ बातें, उस पे कुछ परसेंट एनर्जी हर जगह जा रही है। इसीलिए मैं ये कहता हूँ कि जो भी आप करते हैं, जिनसे भी आप मिलते हैं, उनसे बात कीजिए, अच्छे से बिहेव कीजिए, लेकिन ये कोशिश कीजिए कि उन पे आपकी एनर्जी खर्च ना हो, क्योंकि ये आपके लिए काफ़ी नुकसानदायक हो सकता है। इससे जिस चीज़ को आप अचीव करना चाहते हैं उस पे आपकी सही मात्रा में एनर्जी नहीं लग पाएगी, क्योंकि आप थोड़ी-थोड़ी एनर्जी हर जगह पे लगा रहे हैं और उसके बाद आपके लिए किसी भी चीज़ को मैनिफेस्ट करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, आपकी किसी से लड़ाई हो गई, दिन में वो लड़ाई हुई, लेकिन शाम तक आपके दिमाग में वही बात चल रही है। अब आपकी आधी ऊर्जा उस बात की तरफ है। आपने कहीं सोशल मीडिया पे किसी से बात की, आपकी आधी ऊर्जा उस बात की तरफ है और जो बची हुई ऊर्जा है वो उस चीज़ पे लग रही है जो आप सच में करना चाहते हैं। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि ज़्यादा लोगों को अपनी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर मत करने दीजिए। ऐसे लोगों के साथ रहिए जो खुश रहे और आपको भी खुश रखे, जिनका होना जरूरी है, ऐसे लोगों के साथ रहिए। इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि आपकी ऊर्जा बाकी जगह पे कम यूज़ होगी और जहाँ पे आप उसको खर्च करना चाहते हैं वहाँ पे ज़्यादा यूज़ होगी। आप जो गोल अचीव करना चाहेंगे उस पे जितनी ज़्यादा एनर्जी लगेगी उतनी ज़्यादा वो चीज़ आपकी तरफ मैनिफेस्ट होगी। तो इसलिए इस बात को समझिए, अपनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कम टाइम बिताइए और उस चीज़ पे फोकस रखिए जो आप अपनी चीज़ में लाना चाहते हैं।